तीजा के व्रत में किस तरह के नियमों का पालन करा जाता है, तीजा के व्रत में यदि आपकी जो भी समस्याएं अभी तक मेरे पास आई हैं उनको लेके दोस्तों आज ये मैंने वीडियो बनाया है जब मैं आपके प्रश्नों का उत्तर दे रही हूँ। तो जो भी लोग हरतालिका तीज की व्रत रख रहे हैं, सबसे पहले उन्हें हार्दिक शुभकामनाएं, आपका व्रत सफल हो, आपकी तपस्या सफल हो, ऐसी कामना करती हूँ और आपने जो भी मनोकामना के साथ अपना व्रत रखा है वो ज़रूर पूर्ण हो जाए। नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल neeta vikram में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपकी दोस्त नीता। आप सब कैसे हैं दोस्तों? हमेशा की तरह माता रानी का जयकारा लगाइए। आप सभी के इष्ट गुरुदेव भगवान माता पिता सबको कोटि कोटि प्रणाम है। और दोस्तों अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। चैनल सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू बने हुए घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए। निःशुल्क है, फ्री है। यहाँ आपको ज्योतिषीय सलाह, पूजा पाठ से जुड़ी हुई जानकारियाँ और दैनिक दिनचर्या से जुड़ी हुई जानकारियाँ एकदम निःशुल्क मिलती हैं। जो भी मेरे फ्रेंड्स हमेशा मेरे वीडियोस को लाइक करते हैं और ढेर सारे अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, उन सबको बहुत सारा प्यार। दोस्तों आप हमेशा इसी तरह मेरे लिए बहुत सारे कमेंट्स करते रहा करिए, जिन्हें पढ़ के मुझे होती है बहुत सारी खुशी। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न, यदि आप पीरियड से हैं तो क्या आपको तीजा का या हरतालिका तीज के दिन का व्रत रखना चाहिए? तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको एक श्लोक सुनाती हूँ जिसे आप ध्यान से सुनिए। ये सत्यव्रत नाम की किताब से लिया हुआ है। प्रारब्ध दीर्घ तपसाम नारीणाम यद रजो भवेत् न तत्रापि व्रतस्य स्यादु अपरोध कदाचनः। यानी जो भी बड़े व्रत होते हैं, जब हम उनको रखते हैं या उनका प्रारंभ करते हैं, तब यदि स्त्री राजस्वला यानी पीरियड से हो जाए तो इस व्रत में कोई रुकावट या बाधा नहीं आती है। यानी आप 101% पीरियड के समय पे तीजा का व्रत रख सकते हैं और आप विधिवत इस व्रत को रख सकते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन आता है, इस व्रत को रख के पीरियड के समय पे क्या आप पूजा कर सकते हैं? फिर अब मैं आपको मद, मदन रत्न और प्रभास खंड वायु पुराण से एक श्लोक लिया गया है जो अब मैं आपको बता रही हूँ। भर्ता पुत्र पुरोधाश्च भ्राता पत्नी सखा अपि च यात्रां धर्म कार्येषु कर्तव्या प्रतिहस्तका पुत्राद व कार्येदादधा ब्राह्मणाद व अपि कर कार्य कार्येत। तो दोस्तों ऐसा बताया गया है व्रत के दिन पर यदि कोई भी संकट हो जाए, जैसे अगर पीरियड्स आ जाएं, आप कहीं यात्रा कर रहे हैं, कहीं बाहर गए हुए हैं, किसी और जगह पे हैं, आप वहाँ किसी भी कारण से अगर आप इस व्रत को करने में समर्थ नहीं हो रहे हैं, तो जो पूजा पाठ है वो या तो आप अपने पति से करा लें, बड़े बेटे से करा लें, किसी ब्राह्मण से करा लें, भाई से, मित्र से, किसी से भी आप अपने हिस्से की पूजा पाठ करा सकते हैं। तो दोस्तों इसमें ऐसा कोई भी बंधन नहीं है कि इस दिन पे आपका जो पूजा पाठ है वो ना हो पाए। तो आपके पास कोई भी आपकी सहेली हो, कोई भी घर का, आपके घर में जो भी लोग व्रत करते हैं, तो आप उनमें से किसी से भी बोल के अपने हिस्से की पूजा, अपने हिस्से का दान, अपने हिस्से का जो भी आप वो कराना चाहें वो करा सकते हैं। तो इस तरह से आपकी पूजा उस दिन पर पूर्ण हो सकती है। जैसे मैंने आपको बताया ना, आपकी जगह आपके पति, बड़ा बेटा, कोई ब्राह्मण या फिर कोई भी आपकी सहेली, भाई, मित्र इत्यादि इस पूजन को आपके एवज में कर सकता है। यदि आप कहीं बाहर यात्रा कर रहे हैं, किसी को और इमरजेंसी में कहीं जाना आना पड़ जाए, पीरियड्स हैं, कोई भी रीज़न है, तो ये लोग आपकी जगह पूजन कर सकते हैं। आप सिर्फ व्रत रख लें, वो भी काफ़ी है। अब हम बात करते हैं इसके बाद एक नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत आ रहा है, प्रेग्नेंट हैं, प्रेगनेंसी का आठवां महीना चल रहा है, व्रत कैसे रखें? प्रेगनेंसी का दूसरा या तीसरा महीना चल रहा है, उल्टी बहुत आती है, व्रत कैसे रखें? अब इसमें सबसे मेन बात आता है, कोई भी पूजा पाठ का, धर्म का जो भी कार्य होता है उसमें यदि आपका शरीर स्वस्थ नहीं है तो आपको व्रत रखने के लिए मना करा जाता है। जब तक आपका शरीर ठीक ना हो, व्रत रखने योग्य ना हो, आप व्रत उपवास मत करिए। जो लोग दवाई गोली के कारण खा रहे हैं, यानी मेडिटेशन पे हैं, उनका ऑलरेडी डिलीवरी टाइम आने वाला है, प्रेगनेंसी है, बच्चा होने वाला है, उल्टियाँ हो रही हैं, तो उल्टी होने से वैसे भी व्रत खंडित हो जाता है। तो इस सिचुएशन में आप बिल्कुल टेंशन मत लें और व्रत ना रखें, आप केवल पूजन अर्चन कर लें। भगवान भोलेनाथ ज़रूर आपकी समस्या को समझेंगे और आपको अपना आशीर्वाद ज़रूर बना के रखेंगे। अब ऐसे लोग हैं जो ये सोचेंगे कि नहीं, हम प्रेगनेंसी में भी व्रत रख सकते हैं, तो क्या हम फलाहार कर लें या फिर हम जूस पी लें, हम कुछ इस तरह का आहार ले लें जिससे कि व्रत भी हो जाए और हम फलाहार भी कर लें। तो दोस्तों तीजा या हरतालिका तीज के व्रत में इस तरह का कहीं कोई उल्लेख नहीं मिलता है जहां आपको कोई खाने पीने का नियम दिया गया हो। ये एक निर्जला व्रत है। जैसा कि आप सही सुन रहे हैं, निर्जला यानी इसमें जल भी नहीं लेते हैं। तो जूस लेना, फल लेना या कोई भी खाने पीने की चीज़ लेने से ये व्रत खंडित हो जाता है। फिर भी यदि आपका मन है, इच्छा है, आप इस व्रत को रखना चाहें तो आप जूस, फल, मेवे, मिठाई के साथ इस व्रत को रख सकते हैं। वैसे दोस्तों मैंने हमेशा अपने वीडियोस में ये बताया है पहले भी कि जब भी आप कोई व्रत शुरू करें तो उसमें शुरुआत में कुछ ना कुछ खा लेना चाहिए, कभी भी बहुत कड़क उपवास एकदम निर्जला करके नहीं रखना चाहिए, जिससे कि आप आगे आने वाले समय में जब आप प्रेग्नेंट हो तो आप इस तरह के सवाल में न उलझें। तो जिन्होंने वो वाली बात सुन के अपने घर की नानी दादी की, या जैसे मैंने अपने घर में अपनी मॉम की और अपने घर के लोगों की बात सुन के फ़र्स्ट टाइम में हमेशा कुछ ना कुछ खाया है, फिर वाले बाद में बहुत कड़क उपवास रखा, निर्जला रख लिया कि हाँ ठीक है, बाद में अब सेहत अच्छी है, भले चंगे हैं तो क्यों हम खाएँ। तो इसलिए अगर आप पहली बार में खा पी लेते हो तो ये आगे की दिक्कतें नहीं होती हैं, और अगर आप बीच में नियम चेंज करते हो तो इससे आपका उपवास ख़राब होने के चांसेस होते हैं। इससे अच्छा आप उपवास ना रखो। तो दोस्तों यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है कि आप चाहें तो आ, फास्टिंग फूड खा के जो भी आपसे बन रहा है वैसे उपवास रखें, और नहीं भी रखेंगे तो कोई दोष नहीं लगेगा। जब आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी आप तब इस व्रत को रख सकते हैं। अब इसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन आता है कि जो लोग पूजा पूजा पाठ से संबंधित नियम नहीं आते हैं, तो दोस्तों आप मेरा वीडियो देख सकते हैं कैसे आपको पूजन करना है। पूजन में दोस्तों आप सभी चीज़ें जो भी पूजा पाठ की हैं वो बना लें। जहाँ पे भी ग्रुप में पूजा होती है अगर आप वहाँ जाके पूजा करते हैं तो बहुत ही अच्छा रहता है, मज़ा भी आता है पहली बात, और दूसरी बात है पूजा बहुत अच्छे से हो जाती है। इसके अलावा तीजा के व्रत को लेके यदि आपके और कोई सवाल हो, प्रेग्नेंट लोगों के लिए मैंने बता दिया है, और अगर आप पीरियड से हैं तो उनके लिए क्या करना है। और बाकी दोस्तों तीजा के व्रत के जो नियम हैं, आपको निर्जला उपवास रहना चाहिए। शाम के समय आपको शिव जी का अभिषेक पूजन करना चाहिए, रात्रि जागरण करना चाहिए। सुबह जी सुबह के समय फिर जब शिव जी का विसर्जन हो जाता है तब तक इस व्रत को रखना चाहिए। रात के समय लोग बाग मध्य रात्रि के बाद कई बार चाय ले लेते हैं और कुछ इस तरह का ले लेते हैं। और सुबह के समय जब आप व्रत का पारण करेंगे तब आप खीरे से इसका पारण कर सकते हैं, इसे बहुत ही शुभ बताया जाता है। तो जो भी मेरी बहनें हरतालिका तीज का व्रत रख रही हैं वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि उनकी कैसी तैयारी चल रही है, साड़ी वाड़ी सब तैयार हो गया है या नहीं। और जो लोग इस व्रत को रखने वाले हैं, धूमधाम से हरतालिका तीज मनाने वाले हैं, वो प्लीज़ कमेंट करिए उन्हें ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो अगर हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, और आप सभी के कमेंट्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं पढ़ के। मेरे सभी वीडियोस देखने देखते रहिए। हरतालिका तीज के व्रत का शुभ मुहूर्त ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुकी हूँ, तो प्लीज़ देखिएगा, जिससे आपको पता पड़ जाए किस दिन व्रत रखना है, व्रत का शुभ मुहूर्त क्या है। इसी तरह मेरे साथ जुड़े रहिए, अपना प्यार देते रहिए। अगली बार फिर आपसे मिलूंगी दोस्तों, तब तक के लिए नमस्ते।